हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ तुरई की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी एकदम अलग तरीके की। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे तुरई ले ली है, जितनी भी मुझे बनाना है, और इसे अच्छी तरह से हमें छील लेना है। छीलने के बाद हमें इन सारी तुरई को अच्छे से धो लेना है। तो सारी तुरई को हमने अच्छी तरह से धो लिया है साफ़ पानी से। अब हमें करना क्या है कि हमें एक तुरई लेना है और इसको इस तरह से काट लेना है। इस तरह से हमें इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेने हैं। एक तुरई से कम से कम चार पीस आपके हो जाएँगे। उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। हमें तुरई को इस तरह से आधा काटना है, हमको पूरा नहीं काटना है, आधा आधा हमको इसको काटना है और चार भागों में डिवाइड कर लेना है। तो इस तरह से हमें अपनी तुरई को काट लेना है। तो चलिए हम दूसरी में भी इसी तरह से कर देते हैं, हम इसके चार भागों में ऐसे डिवाइड कर देते हैं। तो इसी तरह से हम अपनी सारी तुरई के हमने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं और उन्हें बीच से काट लिया है। तो अब इसमें जो मसाला लगना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो मसाले के लिए हमने यहाँ पर ली है दो बड़ी प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्च। अब इन सारी चीज़ों को हमें मिक्सी के जार में निकाल लेते हैं और इन सबको हमें अच्छी तरह से पीस लेना है। तो चलिए इन सारी चीज़ों को मैं पीस लेती हूँ। मसाला हमने पीस लिया है, अब बारी आती है इसे भूनने की। तो सबसे पहले कढ़ाई में मैंने तेल लिया है और तेल हल्का गर्म होने के बाद ये सारा मसाला मैंने इसमें निकाल दिया है और इसको दो से तीन मिनट तक हमें इसी तरह से चलाते रहना है और भूनते रहना है। उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे जो कि है हल्दी, लाल मिर्च, धना पाउडर और स्वाद अनुसार आप नमक ले सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। चार से पाँच मिनट तक हमें इसे पकाना है। उसके बाद हम इसे ढककर दो मिनट के लिए रख देंगे और फिर ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। डार्क सा जब हमारा मसाला हो जाएगा तो अब हम इसको क्या करेंगे कि जो हमने तुरई काटी थी उसके अंदर ये मसाला इस तरह से भर भर के और तुरई को कढ़ाई में डालते जाएँगे। तो इसी तरह से हम अपनी सारी तुरई जो भी है हमने काटी हैं उनके अंदर एक एक करके मसाला भरते जाएँगे और इसे कढ़ाई में डालते जाएँगे और फिर सारी तुरई में जब हम मसाला भर देंगे तो इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हमें करना क्या है, इसके ऊपर रखनी एक प्लेट, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। इससे होगा क्या कि हमारी तुरई जो है वो अच्छी तरह से पक जाएगी और उसमें अपने आप पानी जो है वो आ जाएगा। पानी हमें ऊपर से डालने की ज़रूरत नहीं है, तुरई के अंदर वैसे ही बहुत सारा पानी होता है और जब हम इसे पकाते हैं तो वो बहुत सारा पानी अपने आप छोड़ देती है।
तो तुरई जो है वो हमारी पक चुकी है। तो सब्ज़ी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है, वो भी कुछ ही समय में। तो देखा कितना आसान था तुरई की मसालेदार भरमा वाली सब्ज़ी बनाना। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको ये रेसिपी बताई है। तो आप भी इसे बनाइए, ट्राई करिए और वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।